महराश्ट में इस साल के अंत में होने वाले विधान सभा चुनाओ को लेकर राजनीतिक गतिवीधियां तेज हो गई हैं। मीडिया में छपी रिपोर्स के अनुसार, हाली में इंडिया टुडे द्वारा किये गए, मूड अफ दे नेशन सर्वे के अनुसार, मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की अगुआई वाली वरतमान सरकार और इसकी सहयोगी पार्टियों, भारतिय जनता पार्टी और अजीत प प्रतिशत लोगों ने सरकार के कामकाज को लेकर असंतोष जताया है, यह सर्वे राज्य की वरतमान राजनीतिक स्थिती को दर्शाता है और आगामी विधान सवा चुनाओं में इसका महत्वपूर्ण परभाव हो सकता है, महराश में विपक्षी दलों के परदर्शन को ल की 30 प्रतिशत लोगों ने विपक्ष के कामकाज को लेकर निराशा व्यक्त की है, दो हजार चौबिस के लोकसवा चुनाओं में इंडिया गडबंधन के सहयोगी दलों ने 48 लोकसवा सीटों में से 30 पर जीत दर्च की थी, कॉंग्रेस ने 13 सीटें, शिफसेना यूबीटी नौ सीटें और शरत पवार की एंसीपी ने 8 सीटें जीती थी, वहीं एंडिया को केवल 17 सीटों पर संतोश करना पड़ा था, जिसमें भाजपा ने 9 सीटें, एकनाथ शिंदे की अगुआई वाली शिफसेना ने 7 और अजित पवार की एंसीपी ने केवल 1 सीट जीती थी, ह रह से बढ़कर सोला हो जाएंगी, यह विर्धी दोनों पार्टियों के सहयोगी दलों के कारण संभव हो सकती है, महाराष्ट में आगामी विधानसवा चुनाओं के मद्दे नजर, मूड अफ द नेशन सर्वे के नतीजे, राज्य में राजनितिक संतुलन की दिशा को दर शाते हैं, राश्टी और राजस्तर के चुनाओं में मुद्दे और मतदाताओं की प्रास्मिक्ताएं अक्सर अलग-अलग होती हैं, लेकिन यह सर्वे संकेत देता है कि NDA को महाराष्ट में अपनी स्थिती मश्बूत करने के लिए और अधिक प्रयास करने होंगे, विशे तोर जाएगा यह देखना दिल्चस्प होगा